टिपरा कॉलोनी कालका की रहने वाली दो सहेलियां घर में बिना बताए दिल्ली चली गई। पीड़ित मां ने कालका पुलिस को दी शिकायत। शुक्रवार को कालका पुलिस सूत्रों के अनुसार टिपरा कॉलोनी कालका की रहने वाली दो सहेलियां घर में बिना किसी को बताए दिल्ली चली गई है। एक के भाई ने बताया था कि दिल्ली घूमने के लिए गई हैं और घूमकर वापस आ जाएंगी। पीड़ित मां का बुरा हाल है। कालका पुलिस के पास इस संबंध में एक शिकायत आई है। दोनों सहेलियां टिपरा स्कूल में पढ़ती हैं और दोनों सहेलियां हैं। पुलिस सूत्रों के अनुसार एक सहेली की उम्र 12 साल है जो कि पाँचवीं कक्षा की स्टूडेंट है, जबकि दूसरी 14 साल की है। दोनों पड़ोस में रहती हैं। कालका पुलिस सूत्रों के मुताबिक एक लड़की के भाई ने बताया था कि दोनों दिल्ली घूमने जा रही हैं। यह कहकर गई हैं कि घूमकर जल्द वापस आ जाएंगी। पीड़ित महिला ने इसकी शिकायत कालका पुलिस को दी है। पुलिस ने मामले की कार्रवाई शुरू कर लड़कियों की तलाश शुरू कर दी है।